Mumbai में समंदर के बीच बनी दरगाह पर चला बुलडोजर। Raj Thackeray ने एक दिन पहले ही कहा था, नहीं हटी मजार तो बनेगा गणपति मंदिर, और 24 घंटे के अंदर ही हो गया तगड़ा एक्शन। Mumbai के Mahim Beach पर स्थित अवैध माहिम मखदूम शाह दरगाह पर सरकार ने बुलडोजर चलवा दिया है। मनसे चीफ Raj Thackeray ने चेतावनी देते हुए कल ही कहा था कि अगर दरगाह को नहीं तोड़ा गया तो उसके बगल में मंदिर खड़ा कर देंगे। और इसके बाद आज सुबह से ही बड़ी संख्या में वहां सुरक्षा कर्मियों की तैनाती कर दी गई थी और फिर बुलडोजर और मजदूरों की मदद से दरगाह को तोड़ दिया गया। प्रशासन ने Mahim Beach पर भारी पुलिस बल तैनात किया था। मलबे को बाहर निकालने के लिए अंदर बड़ी संख्या में ट्रक भेजे गए थे। दरअसल एक दिन पहले ही Raj Thackeray ने कहा था कि 2 साल पहले दरगाह मौजूद नहीं थी, इसीलिए इस दरगाह को तोड़ दिया जाना चाहिए। गुड़ी पड़वा के दिन महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के वार्षिक कार्यक्रम के दौरान Raj Thackeray ने जनसभा को संबोधित किया था और इसी दौरान उन्होंने धमकी भरे लहजे में बोल दिया था कि अगर एक महीने के अंदर इस अवैध निर्माण को नहीं हटाया गया तो वो इसके बगल में एक गणपति का मंदिर बना देंगे। उन्होंने सीएम शिंदे और डिप्टी सीएम फडणवीस को इस मामले में त्वरित एक्शन लेने को भी कहा था।
इथे असलेले मखदूम बाबा दरगाह याच्या समोर समुद्रामध्ये अनधिकृतरित्या, मी त्याचे सॅटेलाइट फोटो पण पाहिले, काही नाही होतं तिकडे. हे गेल्या 2 वर्षामध्ये इथे उभं केलं. माहीम पोलीस स्टेशन तिकडे जवळ आहे, लक्ष नाही. महानगरपालिकेचे लोक फिरत असतात, पाहिलं नाही. दिवसा ढवळ्या तुमच्या डोळ्यासमोर जर समजा इथे समुद्रामध्ये हे समोरचा हाजी अली, नवीन हाजी अली काय करणार? आता प्रशासनाला, मुख्यमंत्र्यांना, उपमुख्यमंत्र्यांना, पोलीस कमिशनर यांना महिन्याभराच्या आत जर कारवाई झाली नाही, हे जर तोडलं गेलं नाही, तर त्याच्या बाजूला सगळ्यात मोठं गणपतीचं मंदिर आम्ही उभं केल्याशिवाय इथे राहणार नाही.
इसके अलावा अपनी जनसभा के दौरान Raj Thackeray ने ड्रोन से शूट किया हुआ दरगाह का एक वीडियो भी चलाया। माहिम में हजरत मखदूम शाह बाबा दरगाह की तरफ इशारा करते हुए Raj Thackeray ने कहा कि यहाँ क्या हो रहा है, क्या नई हाजी अली दरगाह बन रही है? 2 साल पहले कुछ भी नहीं था। नगर निगम के कर्मचारी शहर में घूमते रहते हैं, लेकिन उन्हें ये अवैध निर्माण नजर नहीं आता। यहाँ दूसरा हाजी अली बनाने की कोशिश हो रही है। लेकिन आपको ये तस्वीरें देखनी चाहिए जब बीच समंदर बुलडोजर पहुंचा और निर्माणाधीन दरगाह को जमींदोज कर दिया गया। वहीं आपको बता दें कि मनसे प्रमुख ने यह भी कहा कि जल्द ही वो अवैध लाउडस्पीकरों के इस मुद्दे को लेकर मुख्यमंत्री शिंदे से मुलाकात करेंगे। Raj Thackeray ने साफ किया कि उन्होंने लाउडस्पीकर वाला मुद्दा छोड़ा नहीं है और इसे वो आगे भी उठाते रहेंगे। लेकिन जिस तरह से समंदर के बीच बुलडोजर एक्शन हुआ, उसे देखकर हर कोई हैरान है। तो आप इन तस्वीरों को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और जुड़े रहिए Headlines India के साथ।